नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Uttam Upchar Vlogs में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को vitamin c ke fayde के बारे में बताऊंगा। दोस्तों अगर आप लोग पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे सेहत से संबंधित दोस्तों सभी जानकारी आप लोगों को फ्री में मिलती रहे दोस्तों। और अगर आप लोगों को सेहत से संबंधित कोई समस्या है तो दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जानकारी दे सकते हैं। दोस्तों मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, नहीं तो मैं कमेंट में ही रिप्लाई दे दूँगा। दोस्तों जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि विटामिन सी जो होता है वो अधिकतर जो खट्टे फल होते हैं उसी में पाया जाता है। दोस्तों ये दोस्तों हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सबसे अच्छा इसका फ़ायदा रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, आँखों के लिए भी दोस्तों फ़ायदेमंद होता है, तनाव को कम करने में सहायक होता है दोस्तों। और जितने भी दोस्तों फल होते हैं उन सभी फलों में विटामिन सी पाया जाता है जो खट्टे फल होते हैं दोस्तों। और दोस्तों मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों कि जितने भी मौसमी फल हैं, जब मौसम पे फल आएँ तो आप लोगों का फलों का सेवन ज़रूर करना चाहिए और हरी सब्जियों का भी सेवन करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो फल और और ये सब्जियां होती हैं ये हमारे शरीर में औषध के रूप में काम करती हैं। तो दोस्तों जब मौसम में और जब आप मौसम में अगर फल और सब्जियों का सेवन करेंगे तो उस टाइम आपको रेट भी सही मिल जाएंगे, मतलब सस्ती सब्जियां मिल जाएंगी और सस्ते फल मिल जाएंगे दोस्तों। कोल्ड स्टोरेज वाले या केमिकल युक्त फल नहीं मिलेंगे। दोस्तों आइए जानते हैं विटामिन सी के क्या-क्या हमारे शरीर में फ़ायदे होते हैं। दोस्तों सबसे दोस्तों इसका पहला फ़ायदा होता है ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। दोस्तों जैसा हम लोगों ने देखा था कोरोना काल में जब भी किसी को कोरोना हुआ तो अगर वो मेडिकल पे दवा लेने गया तो उसको विटामिन सी की टेबलेट ज़रूर दी, क्योंकि दोस्तों ये विटामिन सी जो होता है इसमें ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक मतलब रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है। दूसरा दोस्तों इसका फ़ायदा है ये हृदय के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। हृदय से संबंधित जो भी बीमारियां हैं उनको कम करने में दोस्तों फ़ायदा होता है। दोस्तों तीसरा इसका फ़ायदा होता है ये आँखों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, आँखों की रोशनी बढ़ाने में फ़ायदेमंद होता है। आँखों में अगर कोई भी किसी प्रकार की समस्या है तो उसके लिए दोस्तों विटामिन सी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर आप लोग विटामिन सी का सेवन करते हैं तो आप लोग देखेंगे कि आपको आँखों के संबंधित कोई समस्या नहीं होगी। चौथा दोस्तों इसका फ़ायदा है आयरन को अवशोषित कर खून को बढ़ाता है। दोस्तों जो भी हम आयरन वाले जो फल खाएंगे दोस्तों तो ये विटामिन सी क्या करता है कि ये हमारे शरीर में आयरन को अवशोषित कर लेता है और ये दोस्तों आयरन को अवशोषित करके दोस्तों ये हमारे ब्लड को मतलब खून को बढ़ाने का काम करता है। पांचवा दोस्तों एंटी स्ट्रेस के गुण पाए जाते हैं, जिससे दोस्तों ये हमारे शरीर में तनाव को कम कर देता है। अगर आप लोगों को चना तनाव, चिंता, डिप्रेशन की कमी रहती है तो दोस्तों आप लोग विटामिन सी के फलों का उपयोग कर सकते हैं। इससे दोस्तों आप लोगों के तनाव भी कम हो जाएगा। दोस्तों अधिकतर हमने आज देखा है कि जिस लोगों को डिप्रेशन या तनाव की समस्या रहती है, अगर वो लोग अगर डॉक्टर के पास दवा लेने जाते हैं तो, तो दोस्तों डॉक्टर जो होता है वो मल्टीविटामिन और विटामिन सी का टेबलेट ज़रूर देता है या कैप्सूल देता है दोस्तों।
जो दोस्तों हमारे शरीर में तनाव को कम करने में सहायक होता है। चिंता, तनाव, डिप्रेशन सभी को कम करने में विटामिन सी फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। छठा दोस्तों फ़ायदा है, ये हमारे शरीर में कैंसर की सेल को बढ़ने से रोकता है। दोस्तों जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि कैंसर एक बहुत ही भयानक बीमारी है, लेकिन दोस्तों अगर आप विटामिन सी का सेवन करते हैं, मतलब जो फल विटामिन सी जिन जिन फलों में पाए जाते हैं उन फलों का सेवन करते हैं दोस्तों, तो आप लोगों को कैंसर होने की संभावना बहुत कम हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों विटामिन सी हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, तो जिससे कैंसर जैसे सेल नहीं पनप पाएंगे। दोस्तों सातवां इसका फ़ायदा है, ये हमारे दांतों को लिए फ़ायदेमंद होता है, दांतों को मजबूत बनाता है दोस्तों। और जो विटामिन सी से सबसे अधिक दांतों में जो समस्या होती है वो होती है दोस्तों दांतों का चिटक जाना, मतलब दांत जो होते हैं टूटने लगते हैं। और इसके बाद दोस्तों मसूड़ों में पायरिया लगने लगती है। अगर आप लोगों के मसूड़ों में पायरिया की समस्या हो रही तो वो भी कहीं ना कहीं विटामिन सी की कमी के कारण ही होती है दोस्तों। आठवां दोस्तों इसका फ़ायदा है कि ये हड्डियों को मजबूत बनाता है। दोस्तों विटामिन सी में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाने में फ़ायदेमंद होता है। नौवां दोस्तों ये हमारी मांसपेशियों को भी मजबूत बनाता है। अगर आप लोग विटामिन सी वाले फल या सेवन करते हैं दोस्तों या हरी सब्जियों का भी सेवन करते हैं तो इससे आप लोगों की मांसपेशियां दोस्तों मजबूत रहेंगी। दसवां दोस्तों इसका फ़ायदा है, ये हमारी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। दोस्तों स्किन से संबंधित जितनी भी समस्या होती हैं, एक्जिमा हुई, खुजली हुई, दाद हुआ, ये सब विटामिन सी की कमी के कारण होती है। फोड़े फुंसी, मुहासे निकलना, ये सब विटामिन सी की कमी के कारण अधिकतर होते हैं। दोस्तों अगर आप लोग विटामिन सी का सेवन करते हैं, विटामिन सी के फलों का ही आप लोग सेवन करते हैं, इससे ही दोस्तों आप लोगों को पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी मिल जाएगी। सेब में भी विटामिन सी पाया जाता है, नींबू में भी विटामिन सी पाया जाता है, अमरूद में भी विटामिन सी पाया जाता है, आंवले में विटामिन सी पाया जाता है, संतरे में भी विटामिन सी पाया जाता है। इन फलों का दोस्तों अगर आप लोग सेवन करते हैं तो आप लोगों के शरीर में विटामिन की कमी नहीं होगी, विटामिन सी की कमी नहीं होगी। दोस्तों फलों को हमेशा मौसम के हिसाब से, मौसम में आपको सस्ते भी मिल जाएंगे, ये मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, सस्ते मिल जाएंगे फल, और मौसमी फल का ही उपयोग करना चाहिए। जो बिना मौसम के फल मिलते हैं वो दोस्तों कोल्ड स्टोरेज और वो ये आपके दवाइयाँ ववाइयाँ मिला के रखते हैं दोस्तों, तो वो बहुत नुकसानदायक होते हैं और महंगे भी दोस्तों मिलते हैं। इसलिए आप लोगों को मौसमी फल का उपयोग करना चाहिए। जैसे इस समय सेब का सीज़न चल रहा है तो आप पचास साठ रुपये किलो आराम से सेब मिलता है, तो आप सेब का सेवन कीजिए। दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ उत्तम उपचार चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे दोस्तों सेहत से संबंधित सभी जानकारी आप लोगों को समय समय पर मिलती रहे। दोस्तों नीचे जो रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन है उसी को दबा के सब्सक्राइब कर लेना है आपको चैनल को, और बगल में बेल आइकन घंटी को भी दबा देना है, जिससे सेहत से संबंधित दोस्तों सभी जानकारी आप लोगों को समय समय पर मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।